क्वेश्चन नंबर पहला कहता है, बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से, बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुणनखंड x plus one है। बताइए कि निम्नलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुणनखंड x plus one है। तो बच्चा निम्नलिखित बहुपद में पाँच से छः बहुपद दिए हैं, जिसमें तीसरा ये है। हमें ये बताना है कि x plus one जो है, ये छुटकौआ जो है, इसका बहुपद है, वो गुणनखंड है, क्या है, फैक्टर है। जैसे कोई कहे कि सिद्ध करो कि तुम अपने पापा के बेटवा हो, अब बताओ तुम कैसे सिद्ध करोगे? मम्मी से पूछ के, हाँ कैसे सिद्ध करोगे? उसका भी कई लॉजिक है सिद्ध करने का। अगर साइंस की दृष्टि में देखें तो डीएनए टेस्ट होता है, हाँ वैसे बोलचाल या सामान्य इंसानियत में देखें तो भाई मम्मी तो बताओगे करेंगे किसके हो, तो ये हर किसी पे लागू होता है। तो मतलब हमारा ये है समझने का कि इसमें कैसे समझेंगे, वो तो मैं एक आदर्श एग्जाम्पल बताया कि तुम्हारा दिमाग थोड़ा खुले जिनको नींद आ रही। देखो ऑफिशियल पीयूष बच्चा पढ़ लो, पढ़ लो, हाँ विकास सिंह राजपूत गुड इवनिंग। देखो समझो, मैथमेटिक्स में आते हैं, एक छोटा सा और उदाहरण करते हैं। अगर हम आपसे तुमसे पूछें, इधर साइड देखो समझो कि बच्चा ये बताओ, आ, सिद्ध करो क्या संख्या 22 का एक गुणनखंड 2 है या नहीं। सभी बच्चे बोलो यस या नो। हाँ बताओ, आप लोग बताओ क्या संख्या 22 का एक गुणनखंड 2 है? अगर है तो बोल दो यस, नहीं है तो बोल दो नो। बोलो है या नहीं है? तो भैया हो समझो यहाँ पे बाबू, ये इसका एक गुणनखंड 22 का 2 जो है वो इसका गुणनखंड है, पक्का है। क्यों है तुम्हें पता कैसे चला? क्योंकि चचा हो छोटू चाचा से भाग करेंगे इनको ऐसे ऐसे, हाँ ऊपर से 2 उतारेंगे, 2 एक कम 2, ये भी लपेट लेंगे, तब जीरो आ जाएगा, यानी इलेवन आएगा, मतलब रिमाइंडर जीरो, शेषफल जीरो। अगर जीरो आ रहा है तो क्या है, उसका एक गुणनखंड वो दी गई नंबर है, अन्यथा नहीं है। ठीक है, समझ रहे हो ना? आ, अच्छा बेटा ये बताओ तुम लोग सभी बच्चे ध्यान से समझो, अगर मैं तुमसे बोलूं कि ये बताओ चचा संख्या 45 का एक गुणनखंड 13 है, बोलो। देखो टॉपिक पे ही बात कर रहा हूँ, जब तक तुम पॉइंट को गहराई से नहीं समझोगे, क्वेश्चन क्वेश्चन रटते रहो, खोपड़ी पीटते रहो, कुछ हिलने वाला नहीं है। हाँ इसलिए समझ लो, चाहे देसी उदाहरण से चाहे परदेसी उदाहरण से, कैसे भी समझो, तुम पॉइंट को समझो बस।
गोविंद जी बेटा पढ़ाई कर लो। हाँ Pushpalata, two point of reading, Kunal Yadav, Meena Verma, Rajkumar Tiwari, ठीक है, वेरी गुड तिवारी जी, विश्वकर्मा जी ठीक है, वर्मा ठीक है। देखो ये सर नेम है जो मैं बोल रहा हूँ, बट ऐसे बोलना नहीं चाहिए क्योंकि आज का जो युग है बड़ा गड़बड़ चल रहा है। चलो ठीक है, फिलहाल नहीं है क्योंकि फलाने काका से इनकी पटती नहीं है। पटती कैसे नहीं है? इनको जब भाग करते हैं हम तेरह से तो ये कटेंगे ही नहीं पूरा पूरा, कहेंगे ना तुम तो अलग बिरादरी से हो, बनेगा नहीं ऐसे बात, समझ रहे हो ना। हम्म, सास बहू का झगड़ा होता है इनमें, ये बराबर कभी भी जीरो होंगे नहीं। तो अगर जीरो होंगे नहीं तो क्या है, ये इसके गुणनखंड नहीं है। तो भैया हो बाबू हो, ये सारा जो पचरा तुम्हें हम सुना रहे थे ना, वो इसको समझाने के लिए, हाँ इसको समझाने के लिए। तो वही तरीका लाके इसमें ढकेल दोगे राजा। इसमें क्या करोगे, इस बहुपद को, बड़े वाले बहुपद को इस छोटकौआ से भाग करोगे, और अगर भाग करने पर शेषफल जीरो आया तो लिख दोगे हाँ x plus one is a factor of polynomial p of x, p of x. Hindi में बोलोगे x प्लस वन दिए गए बहुपद p ऑफ x का एक गुणनखंड है। यहाँ p ऑफ x का मतलब है ये पूरा, ये p ऑफ x का मतलब क्या है, ये पूरा। इसका एक नाम रख दिया गया छोटा सा। जैसे देखो कक्षा दस में तुम्हारे सौ बच्चे हैं, किसी का नाम पंकज है, किसी का रोहनी है, किसी का मुकेश है, किसी का चुन्नू मुन्नू है, बहुत सारे बच्चे हैं, अलग अलग नाम है। तो मैं सबका नाम तो आप टीचर बोल नहीं पाएगा, वो क्या बोलेगा, क्लास नाइन्थ वाले लौंडे आ जाओ जल्दी जल्दी। हाँ समझ रहे हो ना, ये थोड़ा लैंग्वेज अलग हो गई ना। तो क्लास नाइन्थ का मतलब सब आ जाएंगे ना, तो उसी का मतलब ये यहाँ पे रखा गया P of x. P of x का मतलब ये सब, ये सब, ठीक है। तो चलो, तो बच्चों यहाँ पे ये भी समझना हमें कि अगर हम x प्लस वन को, ओ सॉरी x प्लस वन से आ, ये अगर हम ये करेंगे तो भैया हो ये में कई लोग तो लटक जाएंगे, वैसे मर जाएंगे, सुसाइड कर लेंगे, क्योंकि ये होगा नहीं, ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा इस तरह से, है ना, इस तरह से थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो ये भी तरीका सही है, भाग करके तुम देख लो, अगर जीरो आ गया तो गुणनखंड है, अन्यथा नहीं है। लेकिन ये मेथड बहुत लंबी भाग विधि होती है, इसलिए हम इसको त्याग देते हैं, क्योंकि हम इंडिया वाले हैं, जुगाड़ खोजते हैं। हाँ, प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक जुगाड़ खोजता है, तो हम लोग इसको क्यों करेंगे, हम भी तो इंडिया के ही हैं, तो इसको नहीं करना है। हम लोग लगाएंगे शेषफल प्रमेय। क्या लगाएंगे बाबू, हम लोग लगाएंगे शेषफल प्रमेय। चलो शेषफल प्रमेय में हमें ये पूरा कहानी नहीं करनी पड़ेगी इतनी बड़ी। चलो मनोज समझ में आ रहा है? मुकेश कुमार, रूपेश, अनूप, शिव राजपूत, प्रिया शर्मा, यादव जी गेमिंग, सबको आ रहा बेटा? हाँ चलो अब यहाँ पे लिखेंगे शेषफल प्रमेय से। क्या लिखेंगे? शेषफल प्रमेय से। ये मैंने मान लिया, देखो ये इक्वेशन था, इसको मैंने पी ऑफ एक्स के बराबर मान लिया, आ, जो छुटकौआ था उसको क्यू ऑफ एक्स के बराबर मान लिया। छुटकौआ का मतलब जो गुणनखंड कह रहा था उसमें है, सबके बुक में दिया है। हाँ देखो शेषफल प्रमेय में क्या कहता भाई साहब कि क्यू ऑफ एक्स जो है ये क्या होगा बाबू, जीरो के बराबर होगा। तो क्यू ऑफ एक्स का मान क्या है, एक्स प्लस वन है, यानी ये जीरो होगा, फाइनल में माइनस वन आएगा। यानी हम कह सकते हैं कि जो एक्स प्लस वन का शून्यक है वो माइनस वन है। क्या है? माइनस वन है। अब इसी तरह से शेषफल प्रमेय की सहायता से ही हम आगे बढ़ेंगे। हमारे में नीचे जगह नहीं है, इस वजह से हम बगल में हल कर रहे हैं। तो तुम्हारे में अगर जगह है चाचा तो तुम बगल में नहीं करना, नीचे ही करते जाना। हाँ अब ये जो x का वैल्यू है इसे लाके इसमें ढकेल दोगे, पुट कर दोगे। हाँ अगर ये जीरो हो जाता है पूरा पूरा तो कहोगे कि x प्लस वन जो है इसका एक गुणनखंड है, और अगर जीरो नहीं होता तो गुणनखंड नहीं है। तो चलो पी ऑफ वन निकाल लेते हैं, माइनस वन ना, जहाँ पर यक्स है, ध्यान दो ये यक्स है ना, यक्स की जगह माइनस वन। चलो यक्स का घात चार है तो माइनस वन का घात चार करोगे तुम, जिसे बोलेंगे माइनस वन का पावर फोर, और फिर प्लस ये तीन है, एक्स का पावर थ्री है ना, यहाँ ध्यान दो यक्स का पावर तीन है ना बाबू, तो क्या करोगे यक्स की जगह पे माइनस वन रखोगे तो ये माइनस वन का पावर तीन हो जाएगा, और प्लस तीन एक्स का स्क्वायर है तो ये तीन ऐसे ही रहेगा, यक्स की जगह पे माइनस वन का स्क्वायर प्लस ये माइनस वन और प्लस ये वन। ये पूरी कहानी है, इनको हल कर लो। सत्यम एजेंट गेमिंग, बच्चा समझ में आ रहा राजा? हाँ कुछ आ रहा आ रहा है कि नहीं, सिर्फ देखे जा रहे हो बस? हम्म आ रहा है ना? चलो देखो मैं बीच बीच से सामने से हटता हूँ तो तुम स्क्रीन शॉट ले लिया करो। अब देखो भैया वन का कितना बार भी तुम घात लगा दो वो वन ही रहेगा। ये वैसे है बुढ़वा को चाहे जितना मेवा मिश्री दूध घी पिला दो वो जवान नहीं होगा, सोलह साल का जवान हो जाएगा। सोलह साल तो फिलहाल किशोरावस्था में हो गया मान लो। हाँ तो जो बुढ़वा बुढ़वा ही रहेगा चाहे जितना तेल मसाला लगाओ। जैसे देसी कहावत है कुकुर धोए बछिया नहीं बनत। हाँ तो वही तरह इसकी हाल है कि माइनस वन है या प्लस वन है, इसकी घात चाहे जितना लगा दो तुम, इसका मान हमेशा वन ही आएगा, चाहे जितनी घात इसकी कर दो। ये लो कितनी घात कर दो इसका मान हमेशा वन आएगा। तो ये चचा तो हमेशा वन ही रहेंगे, ये कभी बदलने वाले हैं नहीं। हाँ।
अब देखो आगे समझो, देखो तुम लोगों को हमारी कोशिश है कि नींद ना आए, इसलिए थोड़ा मजाकिया अंदाज में भी बताना पड़ता है, नहीं तुम सोने भी लगते हो ना। ये प्लस, हाँ एक चीज़ यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट समझने वाली है बेटा, ध्यान दो। अबे लौंडे बातचीत क्या कर रहा है, ध्यान दो इधर देखो, सुनो सुनो, अगर वन, हाँ वन या कोई भी नंबर है, कोई भी नंबर है, मान लो हमने वो नंबर को ए से मान लिया, कोई भी नंबर है, अगर उसकी घात बच्चा सम है, क्या है उसकी घात, कोई सम संख्या है, ध्यान से समझ लो, पढ़ना है आगे तो नहीं पढ़ना है तो फिर ऐसे पटकते रहोगे, होगा कुछ नहीं। तो अगर उसकी घात सम संख्या बेटा, अंदर में वो माइनस है, चाहे वो संख्या दो है, पाँच है, आठ है, एक है, कुछ भी है, तो उसका जो फाइनल आंसर हमेशा प्लस में आएगा। क्या आएगा? प्लस में आएगा। केवल ये समझो बस, बाकी नहीं, ठीक है। जैसे उदाहरण देख लो, अगर माइनस वन का घात चार है तो चार एक सम संख्या है, तो इसका आंसर प्लस वन आएगा, समझ रहे हो ना। और अगर कोई एक संख्या मान लो ए है, इसकी घात विषम है, क्या है बेटा? विषम है, ध्यान देना, अंदर में संख्या माइनस होगी, याद रखना इसको, नहीं तो ऐसे कह दो सम विषम है तो प्लस माइनस हो जाए, नहीं, अंदर में संख्या माइनस रहेगी। जैसे यहाँ माइनस वन है, समझो समझो ये इतना है, इतने समझना इतना। तो अगर ये माइनस है और ये विषम है बेटा, तो हमेशा आंसर माइनस में आएगा। इस बात को याद कर लो, कंठस्थ कर लो, दिमाग में बसा लो, खोपड़ी में रख लो, हाँ? नहीं तो फिर इसी में कंफ्यूज हो जाओगे। इसमें जहाँ थोड़ा सा चिन्ह मिस्टेक हुआ तहाँ तुम गिरे, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। एक चिन्ह गड़बड़ हुआ तुम्हारा उत्तर गलत हुआ, सिर्फ एक चिन्ह। जैसे एक छोटी सी चिंगारी बहुत बड़ी बिल्डिंग को जला देती ना, वैसे यहाँ एक छोटा सा चिन्ह ना तुम्हारी क्वेश्चन माटी कर देगा। इसलिए ध्यान से समझो। हीना, तुम काहे हीन हीना आ रही हो इतना देर से? हाँ, तुम्हारा नाम हीना है, सब जानते हैं, तुम काहे परेशान हो? पढ़ लो, पढ़ लो, ज़्यादा ना उड़ो, पढ़ लो, पढ़ लो, अभी बहुत टाइम है उड़ने का। देखो समझो, तो ये वन हो जाएगा इस तरह पर, ये माइनस वन हो जाएगा, और माइनस वन का तीन में गुणा करोगे बेटा तो बच्चा माइनस और प्लस ये माइनस हो जाएगा। अब मैं फिर ना बताऊंगा तुम्हें, जाने दो, जो नहीं समझ रहे हो तो फिर जाओ, मुझे क्या करना है। ये तीन हो जाएगा, ये माइनस वन, ये प्लस वन। अच्छा सभी बच्चे ये बताओ, इसमें से कितने लोगों को समझ में आ रहा है? हाँ जल्दी बताओ, इसमें से कितने लोगों को समझ में आया ये? बोलो यस या नो, यस या नो बोलो। हाँ।
ये समझ में आया सबको ना? देखो बच्चा समझो, आएगा। ये तीन है प्लस में, ये एक है प्लस में, ये एक है, तीन दो पाँच, तो फाइनल में ये पाँच हो जाएगा, माइनस माइनस का जोड़ोगे तो माइनस का तीन माइनस का वन, ये हो जाएगा चार, फाइनल में आएगा वन। क्या आएगा? वन। देखो जो तो समझेंगे उन्हें तो आएगा, और बेटा जो नहीं समझेंगे उन्हें भगवान भी ना सिखा पाएगा। हम्म, ये भी तो मेरी यहाँ एक आंख देख कर ना पूरा देखोगे। अभी स्क्रीनशॉट ले लो, चलो स्क्रीनशॉट ले लो। पीएलपी म्यूजिक राजस्थानी, बेटा तुम्हारा नाम इतना अच्छा है, तुम्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा है? हाँ? शशि वर्मा, सिकंदर, पुष्पलता, बहुत अच्छे बच्चे। अच्छा चाचा ये बताओ तुम लोग क्लासवा का नहीं शेयर कर रहे हो भाई? हम्म, लाइक भी नहीं कर रहे हो? इसका स्क्रीनशॉट लो, मैं इसका फाइनल आंसर कर देता हूँ, फिर मैं तुम्हारा बताता हूँ। चलो क्लास को शेयर करो, ऐसे मज़ा नहीं आ रही, दिल ना तोड़ो भाई एकदम, हम्म, एकदम ना तोड़ दो। देखो यहाँ पे लिखो, ये इतना आ गया ना। आ, अब यहाँ पर लिखो, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है, अतः उसके बाद लिख लेना, मैं बोल दे रहा हूँ, अतः अतः x प्लस वन, अतः x प्लस वन दिए गए बहुपद, दिए गए बहुपद p ऑफ x का एक गुणनखंड नहीं है। समझ में आया ना? एक बार फिर से सुन लो, मैं बता दे रहा हूँ, ये आंसर लिखने के बाद छोड़ना मत, लिखना जरूरी है, लिखना जरूरी है। देखो क्या लिखोगे, लिखोगे चूंकि, ये चूंकि का चिन्ह है, ऊपर दो ठी बिंदी नीचे एक ठी, शेषफल शून्य नहीं है, चूंकि शेषफल शून्य नहीं है, अतः x प्लस वन दिए गए बहुपद p of x, p of x का मतलब ये लिखना है, ये का एक गुणनखंड नहीं है। छाप लो, चलो हो गया। इसको लिखने के बाद बाबू इस क्लास को शेयर कर दो भैया, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार प्यारे। हाँ जल्दी से आप लोग इस क्लास को शेयर कर दो ना यार, ऐसे देखो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही। हाँ चलो सभी बच्चे शेयर कर दो। और एक चीज़ सुन लो भाई, ये क्लास प्रत्येक शाम को सात बजकर पंद्रह मिनट से अभी इस चैनल पे हो रही है। बाकी इस क्लास का टाइम है शाम को सात बजे, लेकिन चैनल अभी बदला है कुछ दिन के लिए, तो इस वजह से थोड़ा सा मतलब टाइम आपका पाँच पंद्रह मिनट बढ़ा है इस पर। हाँ ठीक है। हाँ बाकी हम PVR Study इलाहाबाद पर शाम को सात बजे लाइव आ जाते हैं, वहाँ आप लोगों को पकड़ के गिर्रा गिर्रा लाते हैं यहाँ पे। हाँ चलो।
देखो बच्चा स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, क्योंकि यहाँ पे हम छापने का टाइम नहीं दे सकते हैं, माफ़ी चाहते हैं। हाँ, छापोगे जब तक तब तक टाइम बीत जाएगा। तो व्हाट्सअप यादव जी आप आ गए, आप ही का तो इंतज़ार था। आइए, कैसे है यार वो मुझसे तो बनता है नहीं। आइए आपका इंतज़ार था, है ना, लेकिन अब नहीं है, अब ख़त्म हो गया। चलो आ, क्योंकि आ गए ना तो ख़त्म हो गया। आ, ये आपका हो गया थर्ड पार्ट। इसमें का फोर नंबर कौन कौन कर लेगा? फोर पार्ट कौन कौन कर लेगा? प्रांजल तिवारी कर लोगे बच्चा? एक्सरसाइज 2.4 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का पार्ट नंबर फोर कौन कौन कर लेगा? बोलो हाँ कर पाओगे कि नहीं? रूबी द्विवेदी लिख रही हाय हीना बेबी। ए बेबी का बच्चा पढ़ लो, नहीं तो जान लो फिर आगे क्या होने वाला है। हाँ फिर ऐसे दूसरे को बेबी बोलोगे, अपना तो बेबी आएगा नहीं। पढ़ लो जिससे तुम्हारा भी कुछ व्यवस्था हो जाए। चलो कर लोगे ना? देखो सिंपल था, जैसे इसको थर्ड वाला करे हो वैसे फोर वाला भी कर लोगे। हाँ जैसे थर्ड इंटरनेट डिस्कनेक्ट हुआ है, ये सब इतने नालायक टाइप के बच्चे हैं कि मैं इन्हें क्या बोलूँ। देखो लाइट नहीं है, बहुत कम लाइट है, भूत जैसे दिख रहा हूँ ना मैं। लाइट चली गई, थोड़ा सा रुक जाओ। एक ही मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, आप बिल्कुल परेशान ना रहो, ठीक है। मैं सबकी बात सुन रहा हूँ, एक एक बात सुन रहा हूँ, मैं तुम लोग का चैटिंग भी देख रहा हूँ, लेकिन हमारी भी कुछ अपनी मजबूरियाँ हैं, उन्हें भी हमें देखना है। हम्म समझ रहे हो ना? इसलिए हम नहीं बोल रहे हैं क्योंकि हमें पढ़ाना है, हमारा कोर्स भी आगे बढ़ना चाहिए ना। अब तुम मान लो दो सौ लोग देख रहे हो, सौ लोग देख रहे हो, सब लोग बातचीत कर रहे हो कोई टॉपिक पे, हम बीच बीच में तुमको टोकेंगे, है है पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले, तो तुम पढ़ोगे है नहीं। तो कम से कम जो पढ़ रहे हैं वो तो आगे बढ़ें। तुमको पता है कोई वैकेंसी आती है, अगर सौ आती है, फॉर्म पढ़ते हैं एक लाख दस लाख मिलती नौकरी सब लोग को है, बाकी लोग चच्चा लोग ऐसे चाटा करते हैं, देखा करते हैं, कुछ होता है नहीं। हाँ समझ रहे हो ना? तो इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, करना जिसको है उसका हो रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, जिनको नहीं पढ़ना है कोई बात ही नहीं। और हाँ, हमारे जो टेक्निकल टीम वाले देख रहे हैं बच्चा, इन लोगों को ब्लॉक करते जाओ भाई, जो फालतू का कमेंट वमेंट कर रहे हैं इन्हें ब्लॉक करते जाओ, ठीक है, इन्हें ब्लॉक करते जाओ, अच्छा रहेगा। मैं बता दे रहा हूँ, अब ब्लॉक कर दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो लाइट चली गई थी, इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया था, अब फिर से हो रहा है।
ठीक है, समझ रहे हो ना? मुकेश को ब्लॉक कर दो एकदम से परमानेंट, मुकेश कुमार को परमानेंट ब्लॉक कर दो भाई, इनको दोबारा अनब्लॉक नहीं करना। चलो आ, तो ये आपका हो गया था, थर्ड पार्ट हो गया था बच्चा। फोर पार्ट पे हम लोग बात कर रहे थे कौन कौन कर लेगा। आ, फोर पार्ट आप लोगों ने आ, बोला कि नहीं कर पाएंगे, कुछ लोग कुछ लोग बोल रहे हैं कर पाएंगे। तो चलो हमारी तो जिम्मेदारी हम तो करवाएंगे ही। आ, तो मैं फोर पार्ट भी करवा दे रहा हूँ, इसमें अंडर रूट वगैरह लगा है, आ, तो ये रूट वगैरह देख के थोड़ी सी धड़कन बढ़ रही है, इसलिए मैं इसको करवा दे रहा हूँ। लिखो चौथा पार्ट लिखो बच्चा, एक्स का पावर फोर। सभी बच्चे लिखो, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। हाँ तुरंत लिखो। यक्स की पावर फोर, एक मिनट रुक जा भाई, फोर पार्ट कहाँ गया? फोर नहीं है, थ्री है ना। रुक जाओ, क्वेश्चन देखने तो, नहीं तो कुछ और हो जाएगा तो फिर तुम लोग कहोगे मिल नहीं रहा है। यक्स का पावर थ्री है, माइनस यक्स का स्क्वायर माइनस ये two plus under root two into x plus under root two. तो बच्चों ये बताना है आपको, क्या इस बहुपद का एक गुणनखंड x प्लस वन है? बताइए, आप लोगों को बताना है क्या इस बहुपद का एक गुणनखंड x प्लस वन है? बोलो है या नहीं है? देखो सारी प्रक्रिया वैसे ही करनी है, हाँ सारा मंत्र वही लगाना है, बस केवल क्वेश्चन अलग हो गया है, प्रश्न अलग हो गया, बाकी सब वैसे ही करना है। समझ में आ रहा बच्चा? मनोज सिंह तुम डाल डाल तो हम पात पात, समझ रहे हो ना? मैं तुम्हारा हर एक कमेंट देख रहा हूँ, तुम डिलीट वाले कर रहे हो और मैं तुमको डिलीट करने वाला हूँ चैनल से जल्दी ही। देखो बहुत से बच्चे बता रहे हैं नो। देखो बेटा कुछ अपने से कोशिश करो तभी कुछ होने वाला। देखो फर्स्ट क्वेश्चन में चार पार्ट था, मैंने तुम्हें एक बताया, दो बताया, तीन बताया, चौथा तुम्हें खुद से करना है, लेकिन मैं बता ही देता हूँ शॉर्टकट में, इसको बहुत डिटेल में नहीं करूँगा, ठीक है, डिटेल में नहीं करूँगा। जो बच्चे डिटेल में चाहते हैं वो तीसरा पार्ट देखें, उसी तरह हो जाएगा। आ, देखो इसका कह रहा है कि यक्स प्लस वन एक गुणनखंड है या नहीं है, तो सबसे पहले हम पी ऑफ यक्स के बराबर मान लेंगे, ये जो बहुपद दिया गया है इसे पूरे को पी ऑफ यक्स के बराबर मान लेंगे, हाँ, और जो गुणनखंड है कह रहा है या नहीं है उसे क्यू ऑफ यक्स के बराबर मान लेंगे, ठीक है। नीचे लिखेंगे शेषफल प्रमेय से पूरा डिटेल में कर रहा हूँ, नोट कर लो। Q of x equal x plus one, ठीक है, नहीं, शेषफल प्रमेय से इसको जीरो के बराबर करते हैं। ये हमारा शेषफल प्रमेय होता है, तो इसका मान x प्लस वन है, तो बेटा ये x का वैल्यू माइनस वन आएगा। क्या आएगा? माइनस वन आएगा। समझ में आया? अब ये जो माइनस वन है इसे दिए गए मुख्य बहुपद में यानी बड़का लंबा वाले में रख दोगे, अगर सब जीरो हो गया तो लिख दोगे x प्लस वन दिए गए बहुपद पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड है। अगर जीरो नहीं हुआ तो लिख दोगे नहीं है, बस इतना ही करना है। सौरभ, आदित्य कुमार बेटा पढ़ाई कर लो। आदित्य कुमार तुम्हें लास्ट वार्निंग है बच्चा, नहीं तुम्हें ना हम बहुत दूर भेजने वाले हैं इस क्लास से। पढ़ लो, पढ़ लो, क्यों अपने माँ बाप के साथ साथ अपना भी बर्बाद कर रहे हो? हाँ पढ़ लो। अब क्या करेंगे, ये मान हम यहाँ रख देंगे, नेक्स्ट लाइन में करो, इसके नीचे जगह है तो कर लो, नहीं तो आगे करो। क्या करोगे, P of minus one equal, उधर नहीं दिख रहा होगा ना मुझे लग रहा है, आ, मैं एक बार में नहीं दिखा सकता हूँ क्या? आ, दिखा दूंगा, ठीक है रुको, समझो यहाँ से थोड़ा सा रुको, उधर साइड में थोड़ा कम जगह है, आ, मुझे इधर और इसे खींचना था, ठीक है मैं यहाँ से करता हूँ। तो देखो बच्चा, उसके बाद यहाँ करो, जहाँ जहाँ पर यक्स है, ये मुख्य इक्वेशन है ना, या इसको ले लो, ये भी वही है, ये मुख्य इक्वेशन है। यक्स की जगह पे हर जगह माइनस वन रखोगे, क्या रखोगे, माइनस वन रखोगे यक्स की जगह पे, तो पी ऑफ माइनस वन यानी यक्स का क्यूब मतलब माइनस वन का क्यूब माइनस, देखो यहाँ माइनस लगाओ, ऋण का चिन्ह, यक्स का स्क्वायर का मतलब माइनस वन का स्क्वायर, हाँ, और माइनस कोष्ठक के अंदर में बेटा ये है आ, थोड़ा सा मीठा हुआ है, फिर से ले लो, चलो, हाँ two plus under root two है, आ, बुक लिए हो तो तुम्हें दिख ही रहा होगा। तो इसमें तो कुछ करना है नहीं, ये जैसे है इनको ऐसे लिख दो। यहाँ पर यक्स है तो यक्स की जगह पे माइनस वन यानी इसमें माइनस वन से गुणा होगा और प्लस अंडर रूट दो। इसको हल करना है पूरा जहाँ तक दिख रहा है। मुझे ये बताओ, हाँ, क्या इसको हल करने पे जीरो आएगा कि नहीं? क्या इसको हल करने पर जीरो आएगा कि नहीं आएगा? हम्म, देखो समझो, अगर हम माइनस वन का क्यूब करेंगे, अभी अभी मैंने कॉन्सेप्ट बताया था पिछले क्लास क्वेश्चन में, तो ये इसका आंसर माइनस वन आएगा। कैसे आएगा अभी मैंने थर्ड पार्ट में बताया है। अब ये माइनस वन का स्क्वायर करोगे बेटा तो प्लस हो जाएगा और बीच में माइनस है तो ये माइनस ही रहेगा। इस तरह से ये आपका इतना बनेगा और ये माइनस वन इसका गुणा ऐसे ही कर दो, प्लस अंडर रूट दो। अब देखो माइनस वन का इसमें अंदर में गुणा करना है सब में, कुल मिला करके तुम ऐसे भी देखो और सोचो और समझो, इन दोनों को तो जोड़ देंगे, हम्म, इनको थोड़ा थोड़ा इधर खींचते लाओ, जगह है तो फिर छोड़ो मत। अच्छा एक बात बताओ सभी बच्चे, क्या ये जीरो आएगा कि नहीं आएगा? बताओ, क्या ये शून्य आएगा कि नहीं आएगा? हल करके भाई कर लो ना यार, अब मुझे क्यों परेशान कर रहे हो इतना, तो तुम कर ही लोगे। हाँ मुझे क्यों परेशान कर रहे हो इतना, कर लोगे ना। देखो अब ये माइनस वन माइनस वन जुड़ जाएगा बेटा, तो ये माइनस का दो हो जाएगा आपका, और वन का इसमें मल्टीपल करना अंदर में, चिन्ह माइनस है तो भैया ये माइनस दो हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बेटा, माइनस दो हो जाएगा। हम्म सारी प्रक्रिया करूँ क्या, क्या मतलब है करने से? कुल मिला करके यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये जीरो नहीं होगा, लेकिन तुम्हें क्लियर पता होना चाहिए, ये नहीं कि फर्जी ये लिख दो, ये जीरो के बराबर नहीं आएगा, मैं इसको हल नहीं करूँगा, इस पर टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब है नहीं, ठीक है। तो इस पर तुम छोड़ भी सकते हो अगर तुम्हें पता चल गया कि वो जीरो नहीं होगा। नीचे लिखोगे अतः, अतः नहीं ऐसे लिखोगे, चूंकि, चूंकि शेषफल जीरो नहीं है या शून्य नहीं है, अतः, अतः इसको लिखो जो मैं लिख रहा हूँ, फर्जी नहीं बोल रहा हूँ, लिखो। यहाँ तक करने के बाद में नीचे लिखो, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं है, अतः, अतः x plus one, x plus one दिए गए बहुपद, दिए गए बहुपद, उसके बाद लिखना ये p of x, p of x का एक गुणनखंड नहीं है, बस हो गया। चूंकि शेषफल शून्य नहीं है, अतः x प्लस वन दिए गए बहुपद p ऑफ एक्स का एक गुणनखंड नहीं है। यूके गेम्स बेटा पढ़ लो, पढ़ लो बेटा, पढ़ लो राजा, पढ़ लो। हाँ मुकेश, मीना वर्मा, एजुकेशनल गेमिंग, गोपी चंद, कुछ समझ में आ रहा है गोपी? चलो इसको मिटाता हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया करो, मैं सामने से बीच बीच में देखो हटता रहता हूँ, जैसे मैं सामने से हटूँ कुछ भी लिख करके उसका तुरंत स्क्रीनशॉट ले लो।
जो मैं बोलता हूँ लिखो, सिर्फ उतना ही लिखा करो साथ में बस, बाकी स्क्रीनशॉट ले लो। जब क्लास ख़त्म हो जाए तो बैठ के लिखो प्यार से आराम से। हम्म ठीक है, गुड है ना सब कुछ? चलें, चलो ठीक है। एक अगर आप नाइन्थ में नहीं है तो आपको नोट करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, फिर भी लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड। अच्छा एक बात बताओ, आ, इसमें से कितने बच्चों के पास एनसीईआरटी बुक है, जो मुख्य एनसीईआरटी है? मैं एक पोलिंग करूंगा, आपसे निवेदन है कोई जाएगा नहीं, बस एक मिनट के लिए मैं पोलिंग करूंगा, एक मिनट के लिए। हाँ थोड़ा सा रुक जाओ, मैं एक क्वेश्चन पोस्ट कर रहा हूँ, उस पर आप लोग यस या नो करना। क्या आपके पास एनसीईआरटी, चाहे वो इंग्लिश में हो या हिंदी में, बुक है? हाँ देखो, जिनके पास में कोई प्राइवेट की बुक होगी, एनसीईआरटी पर आधारित होगी, वो नो करेंगे, ठीक है। वो क्या करेंगे? नो करेंगे। आप लोग बताओ, क्या आपके पास एनसीईआरटी बुक है? आ, मैंने एक पोलिंग किया, शायद पता नहीं क्वेश्चन गया कि नहीं गया। हाँ गया है, ठीक है। तो बेटा सभी जल्दी से वोट करो यस या नो। आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन आया होगा, उसमें आपको यस या नो पर क्लिक करना है। अगर आपके पास मुख्य एनसीईआरटी है तभी यस करना, अगर मनोहर मनोहर प्रकाशन है, राजीव प्रकाशन, लक्ष्मी प्रकाशन है तो नो करना। हाँ लेकिन समझो मतलब पाठ्यक्रम सब में वही है बेटा, ठीक है। हाँ मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ कि जिनके पास तो मुख्य एनसीईआरटी उनमें डायरेक्ट मिलेगा, मुख्य एनसीईआरटी वालों में से डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेगा, डायरेक्ट मैच करेगा, क्वेश्चन पॉइंट घात नंबर सब मैच करेगा। लेकिन जिनकी प्राइवेट बुकें हैं अलग तरह की राइटर की, उनमें थोड़ा सा आगे पीछे होगा, समझदार लोग कर लेंगे उसमें भी। तो मुझे लग रहा है सौ बच्चों ने वोट करा अभी तक, सौ बच्चों में से लगभग अस्सी परसेंट एन सी वाले हैं, ठीक है। खुशी की बात है, उनके बुक में डायरेक्ट मिल रहा है, चलो ठीक है, ठीक है, संतुष्टि की बात है, चलो तो ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे, very very good very good, हाँ ठीक है। तो ये आपका एक्सरसाइज 2.4 क्लास नाइन्थ का एनसीईआरटी बुक का बेटा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन पढ़ो आप लोग, सेकंड क्वेश्चन पढ़ो सभी बच्चे, जल्दी पढ़ो, देर ना करो, चलो पढ़ो।
सेकंड क्वेश्चन पढ़ो, क्या लिखा है सेकंड क्वेश्चन। इसीलिए तो पूछा बुक लिए हो कि नहीं लिए हो चचा लोग। सेकंड क्वेश्चन पढ़ो, देखो क्या कहता है। कह रहा कि गुणनखंड प्रमेय लागू करके बताइए निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में g of x, g of x P of x का एक गुणनखंड है। कुछ समझ रहे हो चचा लोग? क्वेश्चन नंबर सेकंड पढ़ो, किताब लिए रहो तभी समझ में आएगा, बिना किताब के पल्ले ना पड़ेगा। हाँ, यहाँ सत्यनारायण भगवान की कथा नहीं हो रही, ओम नमः शिवाय कर रहे हो, लास्ट में चना मिर्च मिलेगा, थोड़ा पंजीरी बतासा मिलेगा, पानी पी के फुर्सत कर लोगे। नहीं, यहाँ पढ़ना है तो खाली हाथ तो बिल्कुल नहीं आना है, खाली हाथ नहीं आना है। हाँ, किताब लेके आना रोज। चलो आगे बात करते हैं। कह रहा है कि गुणनखंड प्रमेय मतलब फैक्टर थ्योरम अप्लाई करिए और बताइए कि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में g of x, g of x का मतलब ऐसे है, ऐसे है, इसे जी ऑफ एक्स बोलते हैं। G of x P of x का एक गुणनखंड है। देखो जितना वजाई कर रहे हो पहले क्वेश्चन में ना, उतना ही हमें करना है, सब कुछ वही करना है, सब कुछ वही करना है। रूपेश को ब्लॉक कर दो भैया, हाँ रूपेश को ब्लॉक कर दो, एकदम से ब्लॉक कर दो इसे, अब दोबारा से अनब्लॉक नहीं करना। ये नालायक पता नहीं कैसे पैदा हो गया, इसके माँ बाप पछता रहे होंगे, पता नहीं कहाँ से आ गया। हम्म कितना भी समझा लो इन्हें, कितना भी समझा लो बेटा, पढ़ लो पढ़ लो, लेकिन ये नहीं पढ़ेंगे, ये नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अपनी ज़िंदगी ये पहले ही बेच चुके हैं। तो सारी प्रक्रिया वैसे ही करना है। चलो ठीक है, हम बात करते हैं, क्वेश्चन पे आते हैं, मुख्य पॉइंट पे। देखो बेटा, यहाँ पे क्वेश्चन जो दिया है ना, पहला पार्ट, ये पी ऑफ एक्स दिया है, लिखो फटाफट। टू एक्स का cube plus x square minus दो एक्स, एक्स का स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस वन, ये दिया है। ये क्या दिया है आपका? ये पी ऑफ एक्स दिया है। क्या दिया भैया? ये पी ऑफ एक्स दिया बाबू। इसमें जी ऑफ एक्स भी दिया है।
यक्स प्लस वन दिया है। कह रहा है कि गुणनखंड प्रमेय लागू करो। अब भागफल वो शेषफल प्रमेय भूल जाओ, वो हो गई पुरानी कहानी। अब एक नई मुसीबत है, उस मुसीबत का नाम है गुणनखंड प्रमेय। गुणनखंड प्रमेय मैं बताया हूँ कि नहीं तुम लोग को? बताया हूँ कि नहीं? अब पहले तो तुमको गुणनखंड प्रमेय सीखना है क्या है ये, तभी आगे बात कर पाओगे। हाँ, तभी आगे बात कर पाओगे। देखो पहले कोई नियम विधान जो है उसे तुम समझोगे ना, तभी तो तुम आगे उसको अप्लाई करोगे। तुमको पता ही नहीं क्या है ये, तो कैसे जानोगे? हम्म? कोई कहे कि भैया जाओ फलाने अंकल को बुला लाओ, अब तुम फलाने अंकल का थोबड़ा नहीं देखे हो कैसे हैं, तो किसको बुलाओगे? नहीं बुला पाओगे ना। पहले उनको देखोगे, पहचानोगे, हाँ फलाने अंकल यही हैं, बड़े खतरनाक हैं, बड़ा बड़ा मोछ रखा के बड़े खतरनाक टाइप के हैं, तो तुम एक दिन देख लिए तो जान जाओगे अगले दिन। हम्म? तो पहले देखो इनको, गुणनखंड प्रमेय पहले सीखोगे तब जान पाओगे कैसे होगा। चलो ये क्वेश्चन तो बाद में होगा, पहले अब तुम लोग हेडिंग डालो बेटा, हेडिंग डालो गुणनखंड प्रमेय, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, समझ लो। हाँ, गुणनखंड प्रमेय हेडिंग डालो। बंटी बबली पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, अपच नहीं करेगा, पढ़ लो। मुझे लग रहा है ज़्यादा टाइम हो रहा है का। गुणनखंड प्रमेय लिख लिया, अरे ये भीगा हुआ है यहाँ पे। रुपेश दास बेटा तुम दूसरी आईडी से आ गए तो बच्चा हमारे पास बहुत सारा ऑप्शन है तुम्हारे जैसे नालायकों को ब्लॉक करने का। हम्म चलो ठीक है, गुणनखंड प्रमेय लिखो, कोष्टक में लिखो फैक्टर थ्योरम, लिखो फैक्टर थ्योरम। क्या लिखोगे? फैक्टर थ्योरम। थ्योरम कैसे होगा स्पेलिंग सही है? हाँ थ्योरम ऐसे होता है। गुणनखंड प्रमेय कितने बच्चे जानते हैं बोलो यस या नो? रजनेश को भी ब्लॉक कर देंगे अभी, डोंट वरी। रजनेश बेटा सुधर जाओ जहाँ भी हो तुम, जहाँ भी हो सुधर जाओ, नहीं तो हमारी नज़र पड़ेगी ना तो गड़बड़ हो जाओगे। पढ़ लो यार, क्यों बर्बाद कर रहे हो अपने आप को भी और घर वालों के सपने सब कुछ क्यों मिट्टी में मिला रहे हो? हम्म क्यों आखिर चाहते हो एकदम से बर्बाद कर देना? पढ़ लो।
देखो गुणनखंड प्रमेय क्या होता है, जैसे भागफल प्रमेय है उसी तरह से गुणनखंड प्रमेय है। इसमें थोड़ा सा अंतर होता है, ज़्यादा नहीं होता है। उसमें शेषफल मुख्य रूप से पॉइंट होता है, इसमें शेषफल होता ही नहीं है बस। हाँ, मतलब एक बंदर है पूंछ वाला और एक बिना पूंछ वाला इंसान है, बस इतना अंतर है, बाकी शकल बनावट सब वही है। ठीक है, चलो ठीक है। तो बच्चा गुणनखंड प्रमेय क्या है, आ, किताब लिए हो ना सभी? जो बच्चे किताब लिए हैं किताब खोलो, किताब खोलो, मैं पेज नंबर बता रहा हूँ, उस पर देखो लिखा है, आ, उसे देखोगे तब बेहतर होगा। बच्चा किताब खोलो, किताब में देखो, किताब में देखो पेज नंबर अड़तालीस, ठीक है, पेज नंबर अड़तालीस देखो, पेज नंबर फोर्टी एट खोलो, वहाँ पे तुम्हें मिल जाएगा गुणनखंड प्रमेय। बोलो है कि नहीं? एनसीईआरटी वाले देखो गुणनखंड प्रमेय है क्या, यहाँ से समझो। अगर हम मोटा मोटा बात करें तो गुणनखंड प्रमेय तो सिर्फ इतना ही है। कितना है? P of x equal x minus a और इंटू क्यू ऑफ एक्स। ये गुणनखंड प्रमेय सिर्फ इतना ही है, लेकिन इसकी पूरी कहानी आपको मुझे समझाना पड़ेगा, नहीं तो तुम इससे कुछ समझ में ना पाओगे। हाँ, इससे कुछ ना समझ पाओगे, और इसका प्रयोग भी तुम्हें क्वेश्चन में डायरेक्ट ऐसे नहीं करना है। इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, पूरा कंसेप्ट सीखना पड़ेगा अच्छे से, तभी हो पाएगा। हाँ ठीक है, तो गुणनखंड प्रमेय आप लोग हेडिंग डाल दो। और आज का टाइम वैसे लग रहा है आठ बज गया, पैंतालीस मिनट का क्लास हो गई है, ओवर होता है। तो बच्चा कल इसको करवाएंगे, ठीक है ना। आप लोग एक्साइटेड हो मुझे पता है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल टेंशन मत लो, डोंट वरी। तो बाबू इसको कल हम करवाएंगे गुणनखंड प्रमेय, आप लोग याद रखना जैसे क्लास में आना, हाँ गुणनखंड प्रमेय करना। तो आप ये बताओ कल की क्लास कौन कौन देखा था? हाँ कल की क्लास सब लोगों देखे थे कि नहीं? हाँ हाँ, कुछ बच्चे जो कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बेटा, तुम चैनल सब्सक्राइब कर लो जिससे कमेंट कर पाओ, ठीक है, चैनल सब्सक्राइब कर लो जिससे कमेंट कर पाओ। स्पोर्ट गेमिंग पढ़ाई कर लो राजा, पढ़ाई कर लो, अच्छा रहेगा।
सचिन काहे को परेशान हो? तो बंद करा जाए क्लास फिर। अच्छा एक बात बताओ, कौन कौन कहाँ से जुड़ा है? हाँ जल्दी से बता दो, बड़ा मज़ा आता है यार। आ, अपना ज़िला बता दो और राज्य कौन सा है, जल्दी बताओ। जैसे क्लास आपकी प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, हाँ आप अपना ज़िला राज्य बताओ। आ, चलो मैं थोड़ा सा तुमसे यहाँ पे बात करता हूँ, मतलब कि वो क्या है, हाँ डेली सारी क्लास की लिंक के लिए और पीडीएफ फाइल के लिए PVR Study का Telegram channel ज्वाइन कर लो बाबू, टेलीग्राम, ठीक है, Telegram channel ज्वाइन कर लो। नाम है टेलीग्राम पर PVR Study. क्या है? PVR Study. अगर तुम्हें ये नहीं पता कि ये क्या है, Telegram channel कैसे ज्वाइन करते हैं, आ, ये सब तुम्हें कुछ नहीं पता है अगर, तो तुम एक काम करो, आ, मैं एक लिंक दे रहा हूँ कमेंट बॉक्स में, उस पर जा कर के तुम तुरंत देख लो। अगर तुम्हें नहीं पता कि टेलीग्राम क्या है, Telegram channel कैसे ज्वाइन करते हैं, तो मैं एक लिंक दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके जाके तुरंत देख लो और ज्वाइन कर लो। जितनी भी क्लास चलती है इसमें सब की लिंक मिलती है तुम्हें, ठीक है, सारी क्लास की लिंक मिलती है इस पर, टेलीग्राम पे सारा पीडीएफ फाइल मिलता है, सारा नोट्स मिलता है। ये लिंक जो दे रहा हूँ इस पर क्लिक करके जाके देख लो कि Telegram channel क्या है, ठीक है, जाके देख लेना सभी बच्चे। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी, नंबर नीचे चल रहा है उस पर कांटेक्ट करना। चलो हाँ, तो मैंने जो क्वेश्चन पूछा था उसमें उत्तर आया है रवि यादव अंबेडकर नगर यूपी से हैं, और उत्तराखंड के कोटवारा से हैं सोहेल सॉरी शोभा आसवाल। सिंगरौली मध्य प्रदेश से दिलीप भाई हैं, वहीं यादव जी हैं भगवानपुर से, मालूम नहीं कहाँ से हैं ये। उत्तर प्रदेश से कुणाल हैं। देखो बेटा जिला राज्य दोनों बताओ तभी मैं बोलूँगा, नहीं बोलूँगा नहीं। साक्षी यादव उद्योग नगरी कानपुर से हैं, यूपी से, और बिहार के कटिहार से मसूद आलम हैं। एमपी की रीवा से प्रंजल तिवारी हैं, हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मंडी से प्रिया शर्मा हैं, और मध्य प्रदेश के पन्ना जिले से ऑफिशियल पीयूष हैं, वहीं इटावा उत्तर प्रदेश से विपिन कुमार जुड़े हैं। बांका के बिहार जिले से पढ़ रहे हैं शुभम कुमार। जतिन राजपूत जी अलीगढ़ उत्तर प्रदेश से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और अगर हम नीचे आगे बढ़ते हैं, आदित्य कुमार को ब्लॉक करने के बाद हर्षित कुमार हैं, बिहार के मुजफ्फरपुर से जुड़े हुए हैं। विपिन जी यूपी के गोंडा से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और अगर आगे बात करते हैं तो हमारे पड़ोसी हैं, मतलब प्रयागराज से शिवम कुमार, नाब्या यूपी कानपुर से हैं, रायबरेली से राजकुमार तिवारी जुड़े हुए हैं, वहीं पटना से विक्रम जी जुड़े हुए हैं। मतलब यूपी, बिहार, एमपी, राजस्थान, दिल्ली यहीं से बच्चे हैं ना, और उत्तराखंड वाले भी हैं भाई, नहीं नहीं और भी हैं, झारखंड वाले भी हैं। झारखंड के देवघर से रूपेश हैं, यश जी चित्रकूट उत्तर प्रदेश से हैं, सचिन को ब्लॉक करने के बाद आगे बढ़ते हैं। झारखंड के लोहरदगा, ये तो इनके गांव का नाम है भाई, गांव का नाम मत लिखो। प्रशांत कुमार भी प्रयागराज से हैं, बगल से पड़ोसी हैं। वहीं यूपी के आजमगढ़ से मनोज यादव जुड़े हैं। बिहार के छपरा से अभिषेक कुमार हमारे साथ जुड़े हैं। बहुत अच्छे अभिषेक जी, वेरी गुड। मैंने आपको टाइम दिया, थोड़ा होल्ड किया है क्योंकि तुम लोग ज़्यादा इकट्ठा कमेंट करते हो इसलिए। यादव जी यूपी के आजमगढ़ से हैं। झारखंड से गोपीचंद यादव हैं। रवि यादव अम्बेडकर नगर, बेटा एक ही बार बताओ बाबू, देखो जो एक बार कमेंट कर दिए दोबारा ना करो यार, नहीं तो अगले का नंबर ना आएगा। हम्म? प्रयागराज से प्रियंका भी हैं। रीवा मध्य प्रदेश से प्रतिमा विश्वकर्मा, वहीं मीरा वर्मा बाराबंकी उत्तर प्रदेश से हैं। रोहतास बिहार से हैं रोशन। उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले से जुड़े हुए हैं रूपेश पांडे, सॉरी राजदीप पांडे। बस्ती उत्तर प्रदेश से हैं पुष्कर पांडे। शुभम प्रयागराज उत्तर प्रदेश से हैं। छत्तीसगढ़ के जिला का नाम इन्होंने नहीं बताया, इनका नाम है रीनू हीना साहू। वहीं रीनू यूपी औरैया से जुड़ी हुई हैं और यूपी के हरदोई से जुड़े हुए हैं, इनका नाम है सिकंदर राज। उत्तर प्रदेश के बलरामपुर से पढ़ाई कर रही हैं रूबी द्विवेदी और कानपुर यूपी से सत्यम जुड़े हुए हैं। इटावा उत्तर प्रदेश से विपिन कुमार, आयुष्का राय उत्तराखंड से हैं। पूजा सिंह मऊ उत्तर प्रदेश से जुड़े हुई हैं। बेटा सचिन तुम्हें ब्लॉक नहीं करा ना मैं, मेरी गलती हो गई ना, चलो तुम्हें अब ब्लॉक कर दिया, चलो ठीक है। प्रतापगढ़ के उत्तर प्रदेश से आदित्य यदुवंशी हैं, राजकुमार तिवारी यूपी के रायबरेली से हैं, शिवम जी इलाहाबाद से हैं। आ, ये जो दोबारा कमेंट कर रहा है ना ये गड़बड़ है, मैं इसे अब और ज़्यादा धीमा कर देता हूँ। जिनको जाना है वो जाए, हमारी कोशिश है हर कोई बच्चा खुश रहे, मतलब उसका कमेंट पढ़ा जाए, हाँ हर कोई बच्चा का कमेंट पढ़ा जाए। तो भाई अब तुम्हारा कमेंट मैं 180 सेकंड के लिए रोकूंगा, क्योंकि तुम लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर दिए एक बार में, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ। कुछ बच्चे दोबारा कर रहे हैं, कुछ का नंबर नहीं आ रहा है। ठीक है, गोरखपुर से अजय गेमिंग है, प्रिया शर्मा, रजनेश को ब्लॉक कर दिया जाएगा। ठीक है नितेश बेटा पढ़ाई कर लो बस, हाँ पढ़ाई कर लो, शादी वादी के चक्कर में ना पड़ो। गाजीपुर यूपी से प्रीतम विश्वास जुड़े हैं, आदित्य आगरा यूपी से हैं, वहीं हंस मिश्रा और हर्ष मिश्रा ये सब प्रयागराज से हैं। सिकंदर हरदोई यूपी से हैं। राहुल वर्मा बेटा तुम दूसरे के लिए काहे कमेंट कर रहे हो, बिहार से जुड़े हुए हैं बंटी। चलो ठीक है, फिर आज का क्लास ख़त्म करते हैं। लोगों का इंटरेस्ट कम हो गया, बहुत से बच्चों के नाम बोल दिए गए, बहुत से बच्चे चले गए, तो क्लास का टाइम ओवर हो गया है। मैंने तो ऐसे ही थोड़ा सा मज़े के लिए आप लोगों से पूछा, थोड़ा अच्छा लगता है हाँ कि आप लोग कहाँ से जुड़े हुए हैं, कहाँ से पढ़ रहे हैं, थोड़ा सुनने में अच्छा लगता है कि हाँ भाई इतने बच्चे इतना जगह से जुड़े हैं। व्हाट्सअप यादव तुम कहे हाँ हाँ कर रहे हो, हाँ तुम्हें कौन सी मुसीबत आई है?
मैंने तो कुछ पूछा ही नहीं कि हाँ हाँ करो। आ, मोहित कन्नौज उत्तर प्रदेश से जुड़े हैं, ठीक है। तो बंद करते हैं, आज की कहानी यहीं पे ख़त्म होती है। अभी बहुत सारा काम भी करना है। नौ बजे रात में आज फिर से लाइव आना है, हमारी कोशिश है कुछ ना कुछ मिलेगा आपको रात के नौ बजे से, ठीक है। तो सभी बच्चे रात के नौ बजे आओगे कि नहीं बताओ? और इस क्लास को लाइक करके जाना, बिना लाइक किए नहीं जाना बट्टा, हैं, ठीक है। R D X Shrikant Nawada Bihar से जुड़े हैं। देखो मैंने एक बार जिसको तीन मिनट के लिए रोका सब गायब हो गए। रीजन है ना, बार बार वही कमेंट कर रहा था एक है बच्चा। नवाबगंज से जुड़े हैं भाई प्रशांत, ठीक है। सागर मध्य प्रदेश से भी जुड़े हैं, इनका नाम है मुनीष दुबे। राजस्थान के भीलवाड़ा से एल एस जी जुड़े हुए हैं। पुष्कर पांडे के यहाँ बारिश हो रही है, बह रहे हैं ये, तैर रहे हैं अभी पानी में। चलो ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, आप सभी को बहुत बहुत थैंक यू. रात के नौ बजे से आप लोग फिर से लाइव आना PVR study Allahabad channel पर, वहाँ पर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाया जाएगा बिल्कुल शुरू से गणित।